हलो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहेंगे कि यह विंडो एशी है और इस विडियों आपको इस टेप बाई स्टेप दिखाएंगे तो फर्स्ट अफॉल आपको जो उसका में रीड है उसको प्लग से बाहर निकाल लेंगे उसके बाद जो उसका उपर का कवर लगा हुआ ह उसको दोनों तरफ को जैसे अपने तरफ खीचेंगे तो ऐसे निकल जाएगा और ऊपर थोड़ा से उठाके उसको बाहर निकाल सकती है उसको निकालने के बाद फिल्टर निकल जाएगा फिल्टर निकलने के बाद कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा इसके बाद जो ऐसा रहेगा किनारे को प superstar को पकड़के उसको बाग परफ कीचेंगे अपने तरफ खीचेंगे अपने तरफ खीचेंगे सब्सक्राय और वा की फिर ऊपर उखा लेंगे फिर का इस तरह से PCB में उसका पैनल है और जो डिस्प्लेय पैनल उसके में ऐसे कुछ वायर रहेगा connect उसको हम ऐसे प्रिस करके बाहर खीच लेंगे वो असानी से निकल जाएगा उसके बाद इसको हम जरक करके और टूद व्रस लेंगे और मगगे में पानी उसके बाद टूद व्रस से उसके जो कूलिंग वायल है उसके जो पड़े डस्ट है जो लेयर बन गया है उसको हम उपर से नीचे के तरफ ब्रस को करके साफ करेंगे लेफट-right साइड नहीं करना है आपको सिधे उपर से नीचे ही ले के आना है टूदबरस को और कुछ फितरीके से आपको क्लिन करना है अगर आप लेफट-right की मोड में करते हैं उधर की तरफ अगर करते हैं चलाते हैं तो बिkkत आ सकते हैं तो उपर से नीचे की तरफ ही टूद प्रस को कीजे और कुछ इस तरह से आपका एसी क्लीन हो जाएगा उसके बाद जो इसी है वापस से इसको क्लीन करके जिसे फिल्टर देख पा रहेंगे मैंने धुल दिया है बाकी जो उसका कपर है उसको मैंने कपर से ठीक से साफ कर दिया है तो चलिए फिल्टर को आप लगा लेंगे फिल्टर लगाने के वाद इस सारा उसकपर कपर लगा के बस चपका देंगे कुछ इस तरह से हो जाएगा उसके बाद हम पीछे तरफ आंगे फीछे condenser coil लगा हुआ है उस पे हम पानी के मदद से कुछे pipe के मदद से पानी उस पे उपर से नीचे की mode में डालेंगे उपर से नीचे की तरह ऐसे करेंगे जिसे की condenser coil पे जो dust जमें हुए है जो dust का layer जमा हुगा है वह असानी से निकल जाए तो service हो चुगी है finally कुछ इस तरह